एक धर्म विशेष और दो जाति विशेष को छोड़कर बाकी सब के सब अपनी गणना से नाराज हैं, संतुष्ट नहीं है और उनका मानना है कि सबकी संख्या को घटाने का काम हुआ है, उसमें कायस्थ भी एक है।
हम्म हम्म एक सौ नब्बे
190 जातियां हैं जो एक परसेंट से कम है।
कम है।
और मैं आपको एक और बात बताता हूं कि उसमें से 148 जातियां हैं जो एक लाख से भी कम है। तो मैं सवाल पूछना चाहता हूं कि 148 जातियां एक लाख संख्या से भी कम जो है, तो अल्पसंख्यक कौन हुआ?
जी।
18 परसेंट वाला अल्पसंख्यक हुआ या जो एक एक लाख की आबादी से भी कम है वो अल्पसंख्यक हुआ? ज्यादातर लोगों का मानना है कि ये सीएम आवास पर बैठ के आंकड़ा बैठाकर अपना मैसेज कन्वे करने का काम है कि जो महागठबंधन के समर्थक जातियां हैं, या ऐसा उनका मानना है कि जो उनकी पूरी तरह समर्थक जातियां हैं, उनकी संख्या बढ़ा दी गई है कि बिहार में सबसे अधिक जात को ना इंडिकेट करने वाला नाम कौन लिखता है?
हम्म
कुमार, चाहे ज्ञान मोहन, वेद प्रकाश, है ना, ये इस तरह के टाइटल कौन रखते हैं?
हम्म बिल्कुल, हाँ। हम्म हम्म हम्म
सबको पता है, है ना।
बिल्कुल। जी।
तो यही लोग तेईस लाख लोग होंगे, इनको उठा के आपने ईबीसी में डालने का काम किया।
हम्म ईबीसी में डाल
तो पहली बात तो यह है कि कोई भी इस बात को हंसेगा सुन के कि मात्र बावन लाख लोग का पलायन हुआ है, अर्थात कि बिहार के साढ़े तीन करोड़ घर में ये कहना चाहते हैं कि दस घर में एक घर से कोई बाहर गया हुआ है।
हम्म
सच्चाई यह है कि दस घर में छह घर ना सात घर है जिससे कोई ना कोई आज के डेट में बाहर है।
बिल्कुल। हम्म
हमारे बगल का राज्य यूपी आज लक्ष्य क्या साध रहा है? वहां के मुख्यमंत्री कहते हैं एक ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बनाऊंगा,
हम्म
लाखों करोड़ का निवेश लाऊंगा, कानून व्यवस्था ठीक करूंगा,
बिल्कुल।
नगरी विकास पर जोर दूंगा। हमारे यहां क्या चर्चा हो रही है बिहार में?
कोयरी कितना है, कुर्मी कितना है, यादव कितना है, लाला कितना है।
तो सीधा सा बात है कि हमारा समाज आगे ना जा पाए, बिहार आगे ना जा पाए, इसको उन्नीस सौ नब्बे में हम बांध के रखें, ये प्रयोग किया जा रहा है लालू जी और नीतीश जी के माध्यम से।
हम्म दो अक्टूबर को बिहार में जातीय जनगणना की रिपोर्ट सार्वजनिक कर दी गई। nitish kumar अपना पीठ थपथपा रहे हैं, lalu prasad yadav हिस्सेदारी की बात कर रहे हैं। यह भी कहा जा रहा है कि आरक्षण बढ़ेगा, जिसके पास अधिक जमीन है उसकी जमीन ली जाएगी। कई तरह के मामले अब सामने आने लगे हैं। लेकिन इस बीच दो सौ पंद्रह जातियों की जाति जनगणना की गई, इसमें एक सौ नब्बे ऐसी जातियां हैं जिनकी आबादी एक प्रतिशत से कम आई है। हम सवर्ण समाज की बात करेंगे, कायस्थ जाति की बात करेंगे। पहले शून्य दशमलव छह प्रतिशत मतलब तेरह करोड़ अस्सी लाख जो आबादी है बिहार की कुल, उसके अगर हम शून्य दशमलव छह प्रतिशत निकालें तो लगभग सात लाख सत्तर या अस्सी हजार के आसपास कायस्थों की आबादी है। मतलब बिहार के अड़तीस जिलों से कैलकुलेट करें तो हर जिला में बीस हजार कायस्थ हैं। rituraj sinha राष्ट्रीय कार्यकारिणी के सदस्य हैं BJP के, हम इनसे चर्चा करेंगे। ऋतुराज जी, सबसे पहला तो यही सवाल रहेगा कि आपकी जो जाति है, क्योंकि जाति जनगणना का ही मामला है तो हम जाति पर बात करेंगे, BJP से बचती है बात करने पर। बीस हजार ही आबादी है कायस्थों की अड़तीस जिला में।
देखिए, पहली बात तो ये समझ लीजिए कि ये जातीय गणना नहीं, चुनाव के लिए जातीय गणना हुई है।
जी, हम्म हम्म
चुनाव सर पे है और स्वाभाविक रूप से कुछ पार्टियां जो हैं वो जाति आधारित राजनीति ही करती हैं, इसलिए उनके पास विकास के बारे में कहने को कुछ है नहीं, करप्शन के बारे में कहने को कुछ है नहीं, परिवारवाद में संलिप्त हैं ये सब, तो कोई ना कोई टोटका निकालना पड़ेगा चुनाव से पहले, तो ये जातीय जनगणना का टोटका निकला है।
हम्म हम्म
बची बात कायस्थ समाज की या फॉरवर्ड समाज की, तो सर्वप्रथम मैं बात एक कहूंगा कि फॉरवर्ड और कायस्थ की बात नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
आप अगर टोटल 215 जात की गणना को देखिएगा तो एक धर्म विशेष और दो जाति विशेष को छोड़कर बाकी सब के सब अपनी गणना से नाराज हैं, संतुष्ट नहीं है और उनका मानना है कि सबकी संख्या को घटाने का काम हुआ है, उसमें कायस्थ भी एक है।
हम्म हम्म हम्म। लेकिन आबादी 1931 से गणना में कायस्थों की एक दशमलव तीन प्रतिशत थी, आधा से भी कम हो गया है। तो क्या जनसंख्या सही में घट रही है? पूरे सवर्ण की घट रही है, ब्राह्मणों का भी डेढ़ परसेंट घट गया, राजपूत का भी घट गया, भूमिहार का भी अच्छा खासा घट गया है।
देखिए, मैं सबसे पहले बात कहूंगा कि क्या पलायन सिर्फ फॉरवर्ड में हुआ है?
तिरपन लाख ही पलायन हो रहा है, ये भी आंकड़ा आया।
नहीं, नहीं, भाई, भाई तो मैं कह रहा हूं कि तिरपन लाख पलायन हुआ और क्या सब का सब पलायन फॉरवर्ड का ही हो गया? क्या अन्य जाति में पलायन नहीं हुआ? तो पहली बात तो यह है कि कोई भी इस बात को हंसेगा सुन के कि मात्र बावन लाख लोग का पलायन हुआ है, अर्थात कि बिहार के साढ़े तीन करोड़ घर में ये कहना चाहते हैं कि दस घर में एक घर से कोई बाहर गया हुआ है।
हम्म हम्म
सच्चाई यह है कि दस घर में छह घर ना सात घर है जिससे कोई ना कोई आज के डेट में बाहर है।
बिल्कुल हम्म
तो पहले तो ये मजाक है, पलायन का आंकड़ा गलत है, ऊपर से पलायन का आंकड़ा सारा का सारा जो है एक जाति विशेष से तो हुआ नहीं है।
हम्म हम्म
अच्छा, अब आ जाइए दूसरी बात,
हम्म
कहते हैं कि 23 लाख आबादी को किसी जात में चूंकि नहीं जोड़ पाए ये लोग,
हम्म।
तो उनको इन्होंने ईबीसी में डालने का काम किया, है ना, 23 लाख लोगों को, ठीक है।
हाँ जी, तेईस लाख।
अब मेरा एक बात बताइए कि बिहार में सबसे अधिक जात को ना इंडिकेट करने वाला नाम कौन लिखता है? कुमार,
हम्म हम्म
चाहे ज्ञान मोहन, वेद प्रकाश, रंजन, इस तरह का टाइटल जो दोनों नाम, कुमार अभिषेक, है ना, ये इस तरह के टाइटल कौन रखते हैं?
बिल्कुल, हाँ, रंजन टाइटल। हम्म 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 हम्म
सबको पता है, है ना।
बिल्कुल जी।
तो यही लोग 23 लाख लोग होंगे, इनको उठा के आपने ईबीसी में डालने का काम किया।
हम्म ईबीसी में डाल दिया।
तो मैं फिर कहता हूं कि ये लालू जी और nitish kumar जी की अपने वानप्रस्थ से पहले अंतिम चालबाजी है कि 33 साल तक मंडल कमीशन के उपरांत
हम्म हम्म
ओबीसी को छलते हुए सरकार पे ये लोग काबिज रहे और अब इनकी अंतिम चाल है कि वही खेला ईबीसी के साथ खेला जाए।
हम्म खेला जाए। अच्छा, एक एक चर्चा ये भी हो रही है कि जो मंडल कमीशन लागू किया गया था उसके बाद आरक्षण मिला, सत्ताईस परसेंट आरक्षण बढ़ा। नीतीश जी चाह रहे हैं कि फिर से उसी तरह का माहौल बने, क्योंकि जब आरक्षण आया था तो कई विश्वविद्यालयों में छात्रों ने आत्मदाह कर लिया और जातीय द्वेष बहुत बढ़ गया था। आपको लग रहा है ऋतुराज जी कि इस बार उस तरह का माहौल बन पाएगा, जातीय द्वेष उतना हो पाएगा, या अब लोग समझ चुके हैं? क्या लग रहा है आपको इस पर?
देखिए, पहली बात तो एक युवा बिहारी के तौर पे कभी-कभी दुख होता है इस बात का कि हमारे बगल का राज्य यूपी, हम पहले UP Bihar UP Bihar UP Bihar हर एक चीज में कहने के आदी थे।
हम्म हम्म जी।
हमारे बगल का राज्य यूपी आज लक्ष्य क्या साध रहा है? वहां के मुख्यमंत्री कहते हैं एक ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बनाऊंगा,
इकोनॉमी। हम्म
लाखों करोड़ का निवेश लाऊंगा, कानून व्यवस्था ठीक करूंगा,
बिल्कुल।
नगरीय विकास पर जोर दूंगा।
हम्म
हमारे यहां क्या चर्चा हो रही है बिहार में?
कोयरी कितना है, कुर्मी कितना है, यादव कितना है, लाला कितना है।
तो सीधा सा बात है कि हमारा समाज आगे ना जा पाए, बिहार आगे ना जा पाए, इसको 1990 में हम बांध के रखें, ये प्रयोग किया जा रहा है लालू जी और नीतीश जी के माध्यम से।
हम्म
अब बिहार के युवा पर निर्भर है कि जिस तरह से पीढ़ी दर पीढ़ी बर्बाद हो गई, मंडल कमीशन के बाद समाज में बांट हो गया,
हम्म हम्म
हमारे बिहार के 30 साल अंधकार में गुजर गए, क्या फिर बिहार 30 साल और अंधकार में बिताएगा? कि बिहार का युवा बोलेगा कि भैया 10 लाख सरकारी रोजगार देना था, पहले उसका तो बात करिए,
हम्म।
विकास का तो बात करिए, इंडस्ट्री का तो बात करिए, दिन दहाड़े मर्डर हो रहा है, एक दिन में 20-20 को मर्डर बिहार के अन्य अन्य जिलाओं में हो रहा है, उसका बात करिए।
हम्म।
तो ये बिहार के युवा को तय करना है कि 1990 के दशक में बिहार लौटेगा कि देश के साथ आगे बढ़ेगा बिहार।
हम्म। अच्छा, BJP थोड़ा, BJP कहिए या nitish kumar कहिए, लग रहा था बीच में जाति जनगणना की रिपोर्ट आने के पहले कि थोड़ा सॉफ्ट दोनों पार्टियां एक दूसरे की तरफ हो रही हैं, लेकिन जाति जनगणना, जनगणना की रिपोर्ट आती है, उसके बाद स्वर्गीय कैलाशपति मिश्र का जो कार्यक्रम होता है उसमें आप लोग के पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष एक बार फिर से बात दोहराते हैं कि BJP अब किसी को पीठ पर नहीं ढोएगी। फिर से क्लियर मैसेज देते हैं कि नीतीश जी की एंट्री पे अब एकदम बैन लग चुका है, मतलब इंडिया अलायंस में।
नहीं देखिए, जो बिहार का राजनीतिक इतिहास जानते हैं
हाँ।
वो तो सही है, और जो भूल गए हैं उनको मैं याद दिलाना चाहूंगा कि भारतीय जनता पार्टी अगर सहयोग नहीं करती तो कर्पूरी जी की भी सरकार नहीं बनती जिसने पहली बार आरक्षण देने का काम किया, भाजपा के सहयोग से किया।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
वीपी सिंह को भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने सहयोग किया, जिन्होंने मंडल कमीशन के माध्यम से
मिशन, बिल्कुल।
पिछड़ा वर्ग को जो है अधिकार देने का काम किया।
अरे हम्म।
लालू जी के बारे में भी सच्चाई यह है कि भाजपा के कैलाशपति मिश्र जी ने उस समय लालू जी का सहयोग नहीं किया होता तो लालू जी भी बिना भाजपा के समर्थन के पहली बार मुख्यमंत्री नहीं बने होते।
जी।
और nitish kumar जी को तो भाजपा जो है अपने पीठ पर इतना बार ढोई है जिसका कि गिनती जो है भाजपा का कार्यकर्ता और बिहार का नागरिक भूल चुका है।
हम्म।
तो भाजपा हमेशा बिहार के हित में सोचने का काम किया है और इस चक्कर में भाजपा ने एंटी कांग्रेस फोर्सेस को सहयोग किया है।
हम्म। हम्म।
पर शर्म की बात है कि वही लालू जी, जो nitish kumar जी, जो संपूर्ण क्रांति का नारा देने वाले कायस्थ रत्न, देश रत्न, जेपी जी के अनुयायी बन के जिन्होंने राजनीति शुरू की, इंदिरा हटाओ कांग्रेस हटाओ का नारा देके जो आए, समाज में संपूर्ण बदलाव लाने की बात लेके जो आए, आज वही लोग कांग्रेस की गोद में जाके बैठे हुए हैं, इंडी अलायंस करके बैठे हुए हैं।
हम्म। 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 जी, जयप्रकाश। हम्म। हम्म।
हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने साफ कहा है कि भाजपा ने लोगों को कंधा पे बैठाना छोड़ दिया है।
हम्म। जी। अच्छा, एक अंतिम सवाल, इसका लाभ आपको लग रहा है कि जो 36% ईबीसी बताया गया, 27% ओबीसी बताया गया, साढ़े दस परसेंट सवर्ण, 20% दलित, जो आंकड़ा आया है सामने, इसका चुनावी फायदा nitish kumar को मिलेगा इस बार?
नहीं, देखिए, मैं एक बात आपसे पूछना चाहूं,
क्योंकि BJP विरोध भी नहीं कर रही है, देखा जाए तो खुलकर BJP विरोध भी नहीं कर रही है, इस पक्ष में भी नहीं है।
नहीं नहीं, भाजपा का विरोध का कोई सवाल नहीं है। भाजपा आरक्षण की समर्थक है, पहली बात।
हम्म, हम्म,
जो वंचित वर्ग है उनको आरक्षण होना ही चाहिए। दूसरी बात, भारतीय जनता पार्टी का मानना है कि जो गणना हुई है उसमें बहुत अधिक मात्रा में या तो ये लोगों के पास पहुंचे नहीं है, या पहुंचे हैं तो आपने पेंसिल से उनका डिटेल भरवाया है, कलम से साइन करवाया है, तीसरा आदमी उसको कंप्यूटर पे चढ़ाया है।
जी। हम्म, हम्म,
तो ज्यादातर लोगों का मानना है कि ये सीएम आवास पर बैठ के आंकड़ा बैठाकर अपना मैसेज कन्वे करने का काम है कि जो महागठबंधन के समर्थक जातियां हैं, या ऐसा उनका मानना है कि जो उनकी पूरी तरह समर्थक जातियां हैं, उनकी संख्या बढ़ा दी गई है।
हम्म, हम्म, हम्म,
बाकी वो आ, कुशवाहा हो, चाहे सवर्ण हो, चाहे आ, पासवान हो, चाहे मल्लाह हो, वो सब की ऐसे अनेकों जातियां की घटाई गई है।
हम्म, हम्म, मल्लाह है जी,
मैं तो ये अचरज में हूं कि आपने बहुत अच्छा कहा कि 215 जातियों में 190 जातियां हैं जो एक परसेंट से कम है।
एक सौ नब्बे कम है।
और मैं आपको एक और बात बताता हूं कि उसमें से 148 जातियां हैं जो एक लाख से भी कम है।
हम्म, हम्म,
तो मैं सवाल पूछना चाहता हूं कि 148 जातियां एक लाख संख्या से भी कम जो है, तो अल्पसंख्यक कौन हुआ?
जी जी,
18% वाला अल्पसंख्यक हुआ या जो एक एक लाख की आबादी से भी कम है वो अल्पसंख्यक हुआ? गरीब को दायित्व जो है हमको देखना है, हर एक समाज के गरीब को देखना है कि जिनका ज्यादा संख्या होगा खाली उनको देखना है।
हम्म,
मैं पूछना चाहता हूं, एक नारा मैंने सुना, एक आवाज सुनी कि जिनका जितना संख्या उनका उतना अधिकार, ये एक बात कही गई।
बिल्कुल, हाँ,
मोदी जी का कहना है कि जिनकी जितनी जरूरत उतना उनका प्राथमिकता, जो जितना गरीब है उसको उतना प्राथमिकता।
हाँ, हम्म,
अगर वो पासवान है, वो रविदास है, वो यादव है, वो कायस्थ है, वो किसी जात का है, जिसको जरूरत है उसको हमको प्राथमिकता देनी है, क्योंकि संविधान एक है, हर एक भारतीय नागरिक को समान अधिकार है।
जी, हम्म,
और अगर किसी को विशेष अधिकार देने की बात है तो धर्म के आधार पर नहीं होनी चाहिए।
हम्म,
वो होनी चाहिए दरकार के आधार पे कि किसको जरूरत आवश्यकता ज्यादा है।
हम्म, बिल्कुल। चलिए, तो ये rituraj sinha है। और देखिए, विरोध के स्वर सिर्फ BJP में नहीं, अब तो रामबली सिंह चंद्रवंशी जो राजद से एमएलसी हैं वो भी कह रहे हैं कि कहार जाति की जो गिनती हुई है वो गलत है। प्रगति मेहता धानुक समाज को लेकर जदयू के नेता हैं। तो विरोधाभास जो है वो कहीं ना कहीं दिख रहा है और BJP इस पर मुखर तौर से स्पष्ट बात कर रही है। फिलहाल rituraj sinha के साथ हम मौजूद थे, फिर जुड़ेंगे आपके साथ। बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।